नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने पसंदीदा चैनल Prachar Prasar Studio पर। मैं हूं आपका होस्ट खुशबू कुमारी और आज के वीडियो में हम बात करेंगे sim card port के बारे में। तो दोस्तों, हमारे साथ वीडियो में बने रहें और वीडियो को अंत तक देखें। स्टेप एक, दोस्तों सामान्य तौर पर sim card पोर्टिंग एक प्रक्रिया है जिसका उपयोग करके आप अपने फ़ोन number को एक टेलीकॉम कंपनी से दूसरी कंपनी में स्थानांतरित कर सकते हैं। यह बहुत आसान हो गया है और यह आपको अपने नए नेटवर्क पर बिना number बदले ट्रांसफर करने की सुविधा प्रदान करता है। स्टेप दो, तो चलिए अब इस प्रक्रिया को प्रारंभ करने के लिए ज़रूरी बातें जान लेते हैं। इसके लिए आपको अपने मोबाइल के संदेश बॉक्स में इंग्लिश के बड़े अक्षर में P O R T space दस अंकों का mobile number टाइप करना है। इसके बाद इस संदेश को आपको 1900 पर भेजना होता है। स्टेप तीन, अब दोस्तों संदेश भेजने के बाद आपको एक यूपीसी कोड प्राप्त होगा। यूपीसी कोड को अपने नज़दीकी मोबाइल शॉप या airtel के मिनी स्टोर पर लेकर जाना होता है। उसके बाद दुकानदार आगे की सभी प्रक्रिया करेंगे। स्टेप चार, दोस्तों इसके बाद दुकानदार या स्टोर वाले आपसे आधार कार्ड, वोटर कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस जो sim card लेते वक्त दिए होंगे वो दस्तावेज देने को बोलेगा, तो आप अपना आईडी प्रूफ देकर आगे की प्रक्रिया पूरा करवा लेंगे। स्टेप पाँच, अब दुकानदार मित्रा एप्लीकेशन की मदद से आपके sim card को mnp activation प्रोसेस को पूरा करने के लिए आपके फिंगरप्रिंट और कुछ पुरानी डिटेल जैसे अल्टरनेट mobile number का डिमांड करेंगे। इस प्रक्रिया को कंप्लीट कर लेने के बाद आपका sim चार दिन बाद आपके पसंदीदा कंपनी में चालू हो जाएगा। दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो पसंद आया है और आपको और ऐसे ज्ञानवर्धक वीडियो देखना है तो हमारे चैनल को Subscribe करने के लिए Subscribe बटन पर क्लिक करें। हम आपके लिए और भी मज़ेदार और उपयोगी वीडियो लेकर आते रहेंगे। आप हमारे साथ बने रहकर टेक्नोलॉजी, टेलीकॉम और मोबाइल संचार के बारे में नवीनतम जानकारी प्राप्त करेंगे। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किए हैं तो कृपया इसे कर लें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप हमारे नई वीडियो को मिस ना करें। दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हमारे चैनल पर समय दिया। हमें आशा है कि यह वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण और उपयोगी साबित हुआ होगा। हम जल्द ही मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।